जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। लीजिए लेकर के हाजिर हैं एक टॉप टेन क्वेश्चंस का सीरीज जो आपको आने वाली परीक्षा में फायदा पहुंचाने के सिवाय नुकसान नहीं करेगा। चलिए सेशन स्टार्ट करें, उससे पहले आपसे एक निवेदन, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो इस वीडियो का अधिक से अधिक लाभ उठा सकें। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला कह रहा है, यदि एक वस्तु को 240 रुपए में बेचने पर 20% का लाभ होता हो, अगर हम कोई वस्तु 240 रुपए में बेचें और 20% का लाभ हो रहा हो तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए सबसे आसान तरीका हमारा है कि हम लेकर के चलेंगे एक छोटा सा ट्रिक। क्या होगा? क्रय मूल्य इक्वल टू हो जाएगा हमारा क्रय मूल्य बराबर होगा विक्रय मूल्य कि कितने में बेच रहे हैं, बेच रहे हैं 240 रुपए में, गुणे 100, जो क्रय मूल्य है उसके बाद हम 100 का गुणा कराएंगे। फिर क्या करेंगे, 100 में हम अगर हमारा लाभ हो रहा हो तो जोड़ देंगे उसको, अगर हानि हो रहा है तो घटा देंगे, परसेंटेज जो उसका होगा उसे घटाएंगे। तो होगा क्या, ये 240 गुणे 100, ठीक, और नीचे 100 और 120 जोड़ेंगे तो क्या आएगा, 100 में 20 जोड़ेंगे तो आ जाएगा 120। तो 120 दूना 240 हो गया, और 2 का 100 में गुणा कराएंगे तो कितना आ जाएगा, 200 रुपया। यानी जो हमारा क्रय मूल्य था वो क्या आया, 200 रुपया। क्लियर? अगर कोई वस्तु 240 रुपए में बेची जा रही है और 20% का लाभ हो रहा है तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा, 200 रुपया होगा। ठीक, ये लाभ वाला क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि किसी वस्तु को 69.60 रुपए में बेचने पर 25% की हानि हो रही है।
अगर हम उनहत्तर दशमलव छह शून्य रुपए में बेचें तो हानि हो रही है, तब क्रय मूल्य बताइए। सेम वही चीज, उसमें लाभ हुआ था, इसमें हानि हो रही है। क्रय मूल्य इसमें भी ज्ञात करना है, क्रय मूल्य उसमें भी ज्ञात किए थे। क्या आएगा क्रय मूल्य हमारा? क्रय मूल्य निकल के क्या आएगा? सेम क्वेश्चन, क्या करेंगे? उनहत्तर दशमलव छह शून्य ये हमारा था विक्रय मूल्य, गुणे सौ, सौ सब में करेंगे, बटा सौ माइनस हानि। अगर लाभ होता था तो जोड़ते थे, हानि हो रहा तो घटाएंगे, हानि प्रतिशत को सौ में से घटा देंगे। अगर उनहत्तर दशमलव छह में हम सौ का गुणा कराते हैं तो आ जाएगा छह हजार नौ सौ साठ, दशमलव खत्म, नीचे क्या आया? पचहत्तर आ जाएगा। काटेंगे क्या होगा? काटने अगर इसे भाग देंगे तो हमारा आ जाएगा बानबे दशमलव आठ। कितना आएगा? बानबे दशमलव आठ रुपया। इसका क्रय मूल्य आ गया क्या? बानबे दशमलव आठ रुपया। क्लियर? चलेंगे अगले पर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है एक घड़ी खरीदी गई है। घड़ी जो है वो सात सौ पचास रुपए में खरीदी गई। घड़ी जो खरीदी गई वो कितने में खरीदी गई? सात सौ पचास रुपए में। यदि उसे सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचना हो तो विक्रय मूल्य क्या होगा? अभी तक हम लोग क्रय मूल्य निकाल रहे थे, अब की बार पूछ लिया विक्रय मूल्य, तो विक्रय मूल्य क्या होगा? विक्रय मूल्य ही क्रय मूल्य से थोड़ा सा उल्टा करेंगे। हम क्रय मूल्य ऊपर करेंगे, क्रय मूल्य कितना? सात सौ पचास गुणे, अगर सोलह प्रतिशत लाभ लेना है तो क्या करेंगे? सौ में सोलह जोड़ेंगे। अगर हानि होता तो घटाते, तो सौ में अगर सोलह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? एक सौ सोलह बटा सौ। ठीक, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। ठीक, पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी पांच से काटेंगे तो पंद्रह आएगा, पांच दूना के दस, फिर इसको काटेंगे तो दो चौक आठ, और नहीं दो चौका नहीं दो पंचे दस करें, कट जा रहा है।
दो पंचे दस और दो अठे सोलह, यानी कितना आएगा? विक्रय मूल्य हमारा आ जाएगा पंद्रह गुणे अट्ठावन। ठीक, गुणा कराएंगे क्या आएगा? आ जाएगा आठ सौ सत्तर रुपया। अगर हमें सोलह प्रतिशत लाभ लेना हो तो उसे आठ सौ सत्तर रुपए में बेचेंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में हानि आ गया। तीन सौ बीस केले का क्रय मूल्य चार सौ केले के विक्रय मूल्य के बराबर है। ठीक, तो हानि प्रतिशत क्या होगा? हानि कितने का हुआ? चार सौ केला का विक्रय मूल्य और तीन सौ बीस का क्रय मूल्य था, तो दोनों का डिफरेंस कितना होगा? हानि प्रतिशत निकालने के लिए पहले डिफरेंस निकालेंगे। हानि प्रतिशत निकालना है लाभ प्रतिशत, दोनों में डिफरेंस सबसे पहले, तो कितना आएगा? दोनों का अंतर आएगा अस्सी का। ठीक, कितने केले के विक्रय मूल्य के बराबर? चार सौ। चार सौ केले का प्रतिशत निकालना है तो सौ का कराएंगे गुणा, दो जीरो से दोनों जीरो कैंसिल, चार दूनी आठ, कितना प्रतिशत का हानि हुआ? बीस प्रतिशत का हानि। कितने प्रतिशत का? बीस प्रतिशत की हानि हुई। तीन सौ बीस केले का क्रय मूल्य चार सौ केले के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो हानि प्रतिशत कितने के? बीस प्रतिशत के बराबर। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन पर। कह रहा है एक दुकानदार को एक सौ पचास बटन बेचने पर पच्चीस बटन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, उसका लाभ प्रतिशत बताइए। आप लोग बताइए लाभ प्रतिशत क्या होगा। एक बार पुनः हम निवेदन करेंगे, ये प्रश्न हल करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि अगर आप चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। लाभ प्रतिशत हमको निकालना है, तो लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे? लाभ प्रतिशत निकालने का भी हानि प्रतिशत निकाल के आए हैं, तो लाभ प्रतिशत भी वही होगा। कितने बराबर लाभ हो रहा है? पच्चीस बटन के। कितने बटन के बराबर? पच्चीस बटन के।
और बेचा कितना जा रहा? डेढ़ सौ बटन, ठीक है। तो डेढ़ सौ बटन जो बेचा जा रहा था उसमें से हम लाभ वाला बटन घटा देंगे तो एक सौ पचास से एक सौ, एक सौ पचास में से जब पच्चीस घटाएंगे तो क्या आएगा? एक सौ पच्चीस आएगा। प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुणा कराओ, ठीक, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ हो गया, ठीक, कितना आया? पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। काटो, क्या आएगा? ये हो जाएगा दो तिया के छः, दो पचास सौ, सोलह तिया अड़तालीस, दो पचास बटा तीन प्रतिशत। कितना आया? सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। क्लियर? ट्रिक इसका क्या था? जो हमारा लाभ हुआ था, लाभ ऊपर रखेंगे, बटा में विक्रय मूल्य में से लाभ घटा देंगे और उसके बाद सौ का गुणा करा देंगे। सॉल्व करने में क्या आया? सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, ये इसका लाभ हुआ। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलें। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक घड़ी आठ सौ बीस रुपए में कोई दुकानदार बेचा, ठीक, उसे उतना ही लाभ हुआ है जितना कि उस घड़ी को छह सौ पचास रुपए में बेचने पर हानि हुई थी। मतलब आठ सौ बीस में बेचने पर जितना लाभ हुआ, अगर वो छह सौ बीस, छह सौ पचास में बेचता तो उतने हानि होता। तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा? अगर इस तरह का क्वेश्चन है और क्रय मूल्य पूछ रहा है तो कुछ नहीं, दोनों जोड़ करके बटा दो कर देंगे। क्या करेंगे? दोनों जोड़ेंगे, आठ सौ बीस प्लस छह सौ पचास और बटा दो, दोनों जोड़ करके बटा दो किए, दोनों जोड़ने में कितना आएगा? आठ छह चौदह, यानी चौदह सौ सत्तर आया और बटा में दो कितना आएगा? सात सौ पैंतीस, सात सौ पैंतीस रुपए का उस है उसका क्रय मूल्य। कंफर्म, सात सौ पैंतीस रुपया उसका क्रय मूल्य आया। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला क्या कहा? कह रहा है किसी वस्तु को छियानवे रुपए में बेचने पर लाभ प्रतिशत लाभ का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के बराबर है।
एक ट्रिक अपना लीजिए। अगर क्रय मूल्य पूछ रहा है तो करेंगे क्या हम, क्रय मूल्य बराबर दस बाहर रखेंगे, अंडर रूट लगाएंगे, दस के बाद अंडर रूट लगाएंगे। जो विक्रय मूल्य है, कितना है विक्रय मूल्य? छियानबे है। विक्रय मूल्य कितना है? छियानबे। छियानबे में हम पच्चीस जोड़ देंगे, जोड़ने जो आएगा उसका वर्गमूल निकालेंगे, वर्गमूल जो आएगा उसमें दस का गुणा करा के पचास घटा देंगे, तो दोनों जोड़ेंगे, छियानबे और पच्चीस कितना हो जाएगा? छियानबे पच्चीस आ गया एक सौ इक्कीस। एक सौ इक्कीस का वर्गमूल क्या आएगा? आएगा ग्यारह। तो दस गुणे ग्यारह माइनस पचास, ग्यारह दहम एक सौ दस और माइनस जब पचास करेंगे तो आएगा कितना? आ जाएगा साठ रुपया इसका क्रय मूल्य। कितना आया क्रय मूल्य? साठ रुपए। ठीक, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है? सेम क्वेश्चन, सेम रिपीटेड हो गया, केवल डिजिट चेंज है। ठीक, आपकी पूछ रहा लाभ प्रतिशत। अगर लाभ प्रतिशत इस तरह के क्वेश्चन में कहे या क्रय मूल्य कहे, दोनों के लिए एक ही फार्मूला लगाएंगे। ठीक है, वही सेम क्वेश्चन कहा था। क्या कहा था क्वेश्चन में? कि कोई वस्तु है जिसका विक्रय मूल्य उनतालीस रुपया, पिछली बार क्या था? छियानबे रुपया था। ठीक, इसके लाभ प्रतिशत का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के बराबर, तो लाभ प्रतिशत क्या होगा? पिछली बार पूछा था क्रय मूल्य क्या होगा, तो लाभ प्रतिशत और क्रय मूल्य दोनों इक्वल जब हैं तो फार्मूला सेम हो जाएगा, यानी दस बाहर रहेगा, अंडर रूट में विक्रय मूल्य रहेगा, प्लस में पच्चीस रहेगा और माइनस में क्या आएगा? पचास रहेगा। ठीक, उनतालीस में पच्चीस जोड़ेंगे कितना आएगा? चौसठ। चौसठ का वर्गमूल हम निकाल लेंगे, दस का गुणा कराएंगे, जो आएगा वही आंसर। तो चौसठ का वर्गमूल क्या आया? आठ आया, माइनस पचास, दस अठे अस्सी माइनस पचास कितना आया गया ये? कितना आएगा बताइए, कितना लाभ प्रतिशत आ गया? लाभ प्रतिशत इसका तीस प्रतिशत। कितना लाभ प्रतिशत? तीस प्रतिशत। क्लियर? चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कहा? किसी वस्तु को एक सौ बीस रुपए की अपेक्षा अगर एक सौ चालीस रुपए में बेचा जाए तो लाभ प्रतिशत दोगुना हो जाएगा।
क्रय मूल्य क्या होगा? इस तरह के प्रश्न में अगर क्रय मूल्य पूछ रहा है, ठीक है, इस तरह का अगर प्रश्न है उसमें क्रय मूल्य पूछ रहा है तो क्या करेंगे? जितना गुना हमें लाभ हो रहा है, तो गुना कितना? दो गुना लाभ हो रहा है, गुणे किस मूल्य की अपेक्षा? 120 रुपए की अपेक्षा, माइनस कितने में बेचने पर? 140 में बेचने पर, बटा जितना गुना लाभ हो रहा उसमें से एक घटा देंगे, बारह दूनी चौबीस हो गया दो सौ चालीस और माइनस एक सौ चालीस और दो में से एक गए एक, आंसर क्या आया? सौ रुपया। क्रय मूल्य क्या होगा? सौ रुपया क्रय मूल्य आएगा। अगर यही लाभ ना कह करके हानि प्रतिशत कहा होता, लाभ प्रतिशत ना कह करके हानि प्रतिशत कहे। जैसे अगला क्वेश्चन देखिए, ठीक सेम चीज वही है, केवल इसमें हानि कह दिया है, हानि दुगनी होगी, तब क्रय मूल्य क्या होगा? सेम चीज लगाएंगे, जहां जोड़े थे वहां घटाएंगे केवल, और कुछ भी नहीं होगा। क्या कहेंगे? 840 जिसमें बेचा जा रहा था। क्वेश्चन देखिए, करा किसी वस्तु को 840 रुपए में बेचने से हुआ लाभ उस वस्तु को 600 रुपए में बेचने पर हुई हानि की दोगुनी है। वो क्या था? लाभ था, हानि की दुगुनी है, तो 840 में जोड़ेंगे क्या? कितना गुना? दो गुना, किसका? 600 रुपए में बेचने पर। ठीक, नीचे क्या करेंगे? जितना गुना बेच रहे थे उतना और प्लस एक करेंगे, यानी 840 और छह दूनी हो जाएगा 1200। ठीक, 1200 बटा दो एक तीन, 840 और 1200 कितना हो जाएगा? 2040 बटा तीन। क्या आएगा भाग देने पे? आ जाएगा 680 रुपए। कितना रुपया आया क्रय मूल्य? 680 रुपया। तो ये हमारा था आज का सेशन। आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि इसका लाभ अधिक से अधिक लोग उठा सकें। फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।